हेलो नमस्कार दोस्तों मेरा नाम है विकास गुपता आप देख रहे हैं पिएरेंस इंस्टिट्यूट यूटूब चैनल इस वीडियो में हम DRDO MTS के इजाम डेट के बारे में डिसकस करेंगे इस वीडियो में हम देखेंगे कि आखिर हमारा इजाम क्यों नहीं हो रहा है और इजाम डेट में क्या प्रोब्लम है और इजाम डेट कब आ सकता है दोस्तों आप से आगरा होगा कि आप हमारे चैनल पर लास्ट तक बना रहे लास्ट में हमने आपके लिए एक important information DRDO इजाम ड बात करें तो DRDO एक defense sector की organization है जो कि भारत के लिए defense related machine भी बनाने का काम करती है भारत के लिए यह बहुत ही गर्व करने वाली संस्था है क्योंकि इन्होंने भारत को एक नई मुकाम पर पहुंचाया है और हमारे भी DRDO पर गर्व है लेकिन एक normal student के लिहाज से सोचे तो DRDO student के मामले में बहुत ही FCD साबित हुई है आज total 571 दिन हो चुके है यानकि एक साल 6 महिने 22 दिन हो चुके है लेकि DRDO एक इजाम conduct नहीं करा पा रही है वह है इजाम है दूस्तों DRDO MTS का किसी जाम को कराने में लगता है DRDO के कोई दिल चस्पी नहीं है ये लोग पैसे लेकर लगता है कहीं छुटिया मनाने चले रहे हैं इधर स्टुडेंट इंतजार पे इंतजार किये जा रहे हैं लेकिन DRDO को कोई भी चिंता नहीं है बहुत सारे यूटूबर दोस्तों आपको expected date बता रहा है कि इस टाइम तक इजाम हो जागा इस टाइम तक इजाम हो जागा लेकिन मैं आपको सही fact बताओ दोस्तों तो अभ अभी तक तो सब चीज़ ठीक है तो आप खुद से एक अनुमान लगा सकते हैं कि एक मन्त के अंदर अगर BPSC चाहे तो आप सोरी अगर DRDO चाहे तो आपका इजाम करा सकती है लेकिन यहां उनके उपर निर्वा करता है सबसे ज्यादा इसमें प्रोब्लम देखे दोस्तों से एक मेरिट वाले स्टुडेंट को हो रही है क्योंकि उन्हें बार बार पढ़े हुए चीजों को डिवेजन करना पर रहा है और जितना टाइम बढ़ेगा आपका उतना ज्यादा आप एक चीज समझे करेंट अफ्यर स्काप के ऊपर बोज भड़ेगा ठीक है तो दोस्तो इसके लिए हमने सोचा है कि एक कैंपेण चलाया जाए ट्विटर पे ठीक है एक कैंपेण चलाया जाए ट्विटर पे जिनमें हम सभी मिलकर है घर्ष्टाग DRDOFTS इजामडेट ट्वीट करेंगे 17 अगस्त 7 बजे ठीक है 17 अगस्त 7 बजे आप जरूर से जरूर ट्वीट कर आज से करता हूँ दोस्तों आपको हमारा वीडियो पसंद आया होगा अगर हमारा वीडियो पसंद आया तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करे लाइक करे और सेर जरूर करे धन्यवाद मिलते हैं अगले वीडियो में